आगे बढ़ेंगे खबरों में बड़ी खबर पलवल से है जहां टोल प्लाजा मैनेजर के साथ हुई है मार्पीट पलवल से ये बड़ी खबर टोल प्लाजा मैनेजर के साथ मार्पीट करमचारियों ने टोल प्लाजा मैनेजर को पीटा हाजवी लगाने को लेकर विवात हुआ था घायल मैनेजर को अस्पताल में भरती करवाया गया मार्पीट का वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है कुंडली गाज़बाद एक्स्प्रेस वे पर टोल प्लाजा का ये पूरा मामला कुंडली गाज़बाद एक्स्प्रेस वे तोल प्लाजा का ये पूरा मामला जहां मार्पीट की गई है तोल प्लाजा मैनेजर के साथ तस्वीरे भीज की सामने आई है कैसे तोल प्लाजा पर पूरा ये बवाल हुआ करमचारियों ने टोल प्लाजा मैनेजर को पीच दिया दरसल हाज़ी लगाने को लेकर कोई विवाद हुआ था जो करमचारी हैं उनकी अटेंडिंस को लेकर जब सवाल पूछा गया मैनेजर को तो ये बात करमचारियों को अच्छी नहीं लगी और यही वचह रही कि मैनेजर को खेरे हुए मैनेजर की बिटाई करते हुए हाज़ी लगाने को लेकर विवाद हुआ घायल मैनेजर को अस्पताल में भरती फिलहल कराया गया है आरोपी तोल करमचारियों के खिलाफ शिकायद अर्ज कर ली है पुलिस ने मार पीच का ये वीडियो सामने आया है वाइरल अब हो रहा है फोन लाइन पर नितिन शर्मा मेरे साथ जुड़का है जादा जानकारी के साथ नितिन कब का है ये वीडियो क्या विवाद क्या हुआ था क्यों करमचारियों ने टोल के अपने मैनेजर की पिटाई कर दी विल्कुल बतारा जाओंगा मामला इसमें जो टोल मैनेजर की मार्टवीट का मामला है उसमें ये आपस में इनकी कोई पहले थी एक काहसनी चल रही थी जिसको लेकर इननों इस वार्दात पहंजाम दिया है क्योंकि जो टोल करमचारी थे वो पहले ही मैनेजर के खिलाब ब पहले ही मैनेजर के पुरा विवाद हुआ तोल करमचारी ने मैनेजर के पिटाई कर दिया ही मैनेजर के पिटाई टोल करमचारी को घाय लवस्ता में अस्पताल में भर्ती कराए गया है टोल मैनेजर को टोल मैनेजर की तरफ से साथ की साथ करमचारियों की खिलाब पुलिस में शिकायत भी दर्स कराई गई है